आप देख रहे हैं Varta24।
भारत देवी देवताओं की भूमि है। यहाँ स्वयं नारायण ने राम और कृष्ण के रूप में अवतार लिया। हमारे देश में बड़े बड़े महान संत हुए। कुछ ऐसे भी संत हुए जिनके दर्शन के लिए सांसारिक मनुष्यों से ज्यादा संत भी आतुर रहते थे। ऐसे ही एक संत थे barfani दादाजी, जिनके बारे में जितना जानो वो कम ही है। इनको लोग कैलाश बाबा या barfani दादाजी के नाम से जानते हैं। कहा जाता है कि इनका जन्म 12 अक्टूबर सत्रह सौ बानवे को महान संत श्री गौरी शंकर महाराज के आशीर्वाद से उन्नाव के डोडिया खेड़ा गांव में हुआ। जमींदार हरिदत्त दुबे उनके पिता थे। उनके जन्म के बारे में कहा जाता है कि जमींदार हरिदत्त दुबे की कोई संतान नहीं थी। एक बार वो सपत्नी तीर्थाटन करने नर्मदा के घाट पर गए, जहां पर उन्होंने परम संत गौरीशंकर महाराज और उनकी जमात की खूब सेवा की। सेवा भाव से प्रसन्न होकर गौरीशंकर महाराज ने कुछ वरदान मांगने को कहा। इस पर उन्होंने पुत्र प्राप्ति की इच्छा प्रकट की। गौरीशंकर महाराज ने उन्हें दो पुत्रों का आशीर्वाद दिया, साथ ही एक शर्त भी रख दी कि एक बालक हमें देना होगा। कुछ समय बाद हरिदत्त दुबे के यहां दो जुड़वा पुत्रों ने जन्म लिया। एक दिन गौरीशंकर महाराज अपनी जमात के साथ उनके गांव पहुंचे और वचन के अनुसार एक बालक की मांग की, परंतु एक मां अपने बच्चे को देने को तैयार नहीं थी। इस पर गौरीशंकर महाराज नाराज हो गए और कहा कि हम देना जानते हैं तो लेना भी जानते हैं। डर के मारे उन्होंने एक बच्चा संत श्री को सौंप दिया। उस समय उनका नाम लाल बिहारी दास था और वो मात्र आठ साल के थे। गौरीशंकर महाराज उनको लेकर नर्मदा के घाट पर पहुंचे और उसी समय वहां तेरह भाई पंच अखाड़े के संत अर्जुन दास जी भी अपनी जमात के साथ मौजूद थे। गौरीशंकर महाराज ने धर्म की शिक्षा दीक्षा हेतु लाल बिहारी दास को उन्हें सौंप दिया और वो उन्हें लेकर अयोध्या आ गए। अयोध्या में उन्होंने वेद सहित धार्मिक ग्रंथ, ज्योतिष शास्त्र और आयुर्वेद में निपुणता हासिल की। इसके बाद वो वापस जमात में आ गए और विख्यात संत धूनी वाले दादाजी के साथ रहे। यहां से वो कैलाश मानसरोवर गए और वहां उन्होंने गणेश लामा से तंत्र सीखा। कहा जाता है कि उन्होंने वहां शिव की कठिन साधना की और जब उनका शरीर गलने लगा तब भगवान शिव ने उन्हें दर्शन देकर सर्वशक्तिशाली दस महाविद्या में से एक मां त्रिपुर सुंदरी को सिद्ध कराया और उनसे हनुमान जी की साधना करने को कहा। वहीं से उनका नाम लाल बिहारी दास से बर्फानी दादा पड़ा। यही ज्ञानगंज में उन्होंने फुलेरी बाबा से उन्नीस सौ तीस में कायाकल्प और शरीर को जवान रखने की साधना सीखी। ज्ञानगंज मठ हिमालय में स्थित है। ये एक छोटी सी जगह है जिसे शांग्रीला, शंभाला और सिद्ध आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। ज्ञानगंज मठ में केवल सिद्ध महात्माओं को ही स्थान मिलता है। इस जगह के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यहां रहने वाले हर किसी का भाग्य पहले से ही निश्चित होता है और यहां रहने वाला हर कोई अमर है। यहां किसी की भी मृत्यु नहीं होती।
बर्फानी दादाजी के कई भक्तों का कहना है कि हम अपने पिताजी के साथ इनके दर्शन करने आते थे। दादाजी तब भी ऐसे थे और आज भी ऐसे हैं, जबकि ऐसे भक्तों की खुद उम्र 50-60 साल रही होगी। महाराष्ट्र के बड़े संत गगनगिरी महाराज की सेवा में रहने वाले स्वामी श्याम बताते हैं कि गगनगिरी महाराज ने उन्हें बताया था कि धूनी वाले दादाजी की जमात में खुद गगनगिरी महाराज, ताजुद्दीन औलिया नागपुर, साईं बाबा, गजानन जी महाराज और बर्फानी दादाजी साथ साथ थे। गगनगिरी महाराज ने स्वामी श्याम को बर्फानी दादाजी को सौंप दिया और उसके बाद स्वामी श्याम बर्फानी दादाजी की सेवा में ही रह रहे हैं। जब हमने इस पर शोध किया तो पता लगा कि इंटरनेट पर उपलब्ध जानकारी के अनुसार ये सभी संत समकालीन थे। इनके कुछ शिष्यों का यह भी मानना है कि बर्फानी दादाजी एवं विख्यात संत बाबा देवरहा, जिनका जन्म 1740 में बताया जाता है, के साथ भी कुछ समय रहे। उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने कैलाश मानसरोवर को अपने कब्जे में लिया तो बर्फानी दादाजी हरिद्वार आ गए। इसके बाद कहते हैं कि भगवान शिव ने इन्हें मां नर्मदा की सेवा में जाने को कहा और वो नर्मदा जी के उद्गम स्थल यानी कि अमरकंटक, जो कि मध्य प्रदेश में है, वहां आ गए और मां नर्मदा की साधना करने लगे और एक आश्रम की स्थापना भी की। छत्तीसगढ़ स्थित राजनंद गांव के पाताल भैरवी शक्तिपीठ के व्यवस्थापक आलोक बिंदल बताते हैं कि अमरकंटक आश्रम में महाभारत कालीन अश्वत्थामा कई बार दादाजी के पास आए थे और लोगों ने उसको देखा भी था। इसके बाद बर्फानी दादाजी देश के भिन्न भिन्न भागों में मंदिर स्थापित उन्होंने किए और उनको संतों को सौंपकर आगे बढ़ जाते। उनके कुछ शिष्यों ने बताया कि दादाजी जब कार में बैठते थे तो कार बिना रुके चौदह-चौदह घंटे चलती रहती थी और कहीं अगर तेल खत्म हो गया तो वो नदी का पानी डालने को कहते और कार पानी से भी चल जाती थी। इसकी पुष्टि करने के लिए हमने बर्फानी दादाजी के साथ लंबे समय तक ड्राइवर रहे सोनी से बात की। सोनी ने इसे बिल्कुल सही बताया और कहा कि हमारे साथ अक्सर ऐसा होता था। इसके बाद दादाजी भगवान शिव के आदेश अनुसार मेहंदीपुर बालाजी, जो कि राजस्थान में है, वहां हनुमान जी की साधना हेतु पहुंचे और यहां दादाजी ने हनुमान जी की बिना कुछ खाए पिए कठोर साधना की। स्थानीय लोग कहते हैं कि एक अनजान बालक उनके लिए कमंडल में पानी लेकर रोज आता था और बाद में उसी बालक के रूप में हनुमान जी ने दर्शन दिए और साधना से प्रसन्न होकर हमेशा साथ रहने का वचन दिया। इसके साथ ही हनुमान जी ने दादाजी को मेहंदीपुर बालाजी में आश्रम बनाने को भी कहा। गांधीनगर के पूर्व सांसद और नामी वकील विजय भाई पटेल कहते हैं कि हमने दादाजी के उस रूप के दर्शन किए हैं जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। अब सारा जीवन उन्हीं के लिए है।
मेहंदीपुर बालाजी जिला करौली राजस्थान के आश्रम की आधारशिला 2007 में रखी गई और आश्रम 2012 में बनकर तैयार हुआ। आश्रम में सर्वप्रथम 11 मुखी हनुमान जी का मंदिर बना और शनिदेव एवं काल भैरव के मंदिर भी बने। इसकी स्थापना स्वयं बर्फानी दादाजी ने की। ऐसा कहा जाता है कि हनुमान जी ने अपना 11 मुखी मंदिर बनाने के लिए खुद कहा था। गुजरात उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश एवं वर्तमान में गुजरात मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष जस्टिस रवि त्रिपाठी कहते हैं कि दादाजी की उनके परिवार पर विशेष कृपा है। ऐसा ही कुछ रिटायर्ड सचिव भारत सरकार राजीव गुप्ता आईएएस ने भी कहा है। उन्होंने उनको साक्षात ब्रह्म का रूप बताया।
परम पूज्य बर्फानी दादा जीवन मृत्यु की सीमाओं से परे ऐसे दिव्य संत रहे हैं जिनका नित्य भगवत साम्राज्य में प्रवेश था। वे ईश्वरलीन अवस्था में थे। ईश्वरलीन रहने के कारण उनके मुखमंडल व पूरे व्यक्तित्व से ईश्वरीय तेज प्रकाशित होता रहता था। हम परम सौभाग्यशाली हैं कि हमें उनके दर्शन, सानिध्य व आशीर्वाद का प्रसाद प्राप्त हुआ। जीवन का परम लाभ यही है कि ऐसे दिव्य संतों का समागम हो और वे अब भी सूक्ष्म रूप से अपने भक्तों पर निरंतर कृपा बरसा रहे हैं। मेरा उनको सादर दंडवत प्रणाम एवं निरंतर उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर बना रहे, यही हमारी कामना है।
जब हम दादाजी के बारे में पता कर रहे थे तब लखनऊ में हमें राजीव मिश्रा, पूर्व महाप्रबंधक रेलवे मिले। उन्होंने हमें बताया कि उन्हें आज भी पूर्ण आभास होता है कि दादाजी उनके साथ हैं और वो अपनी उपस्थिति हमें दिखाते हैं। बर्फानी दादाजी के बारे में कहा जाता था कि हर मंगलवार और शनिवार हनुमान जी साक्षात आते थे और दादाजी से उनका वार्तालाप होते लोगों ने सुना भी है। उनके भक्तों का कहना है कि दादाजी बैठे-बैठे अपने सूक्ष्म शरीर से कहीं भी विचरण कर सकते थे। बर्फानी दादाजी ने बालाजी में श्री राम मंदिर का भूमि पूजन 5 अगस्त 2020 को रखा और उसी दिन श्री राम मंदिर अयोध्या का भूमि पूजन प्रधानमंत्री मोदी ने किया। 23 दिसंबर 2020 को अहमदाबाद में दादाजी ने शरीर त्याग दिया। राजस्थान के मेहंदीपुर बालाजी धाम आश्रम में उनकी समाधि बनाई गई और लोगों का कहना है कि उनकी समाधि पर जो भी कोई सच्चे मन से मांगता है, कुछ भी मांगता है, दादाजी उसकी मुराद पूरी करते हैं और आज भी प्रसाद का भोग लगाने आते हैं। फ्रांस के रहने वाले विमल डे ने उन पर एक किताब भी लिखी है, महातीर्थ के अंतिम यात्री, जिसमें वो बताते हैं कि जब 1953 में वो 16 साल के थे और घर से भागकर कलकत्ता और फिर मानसरोवर चले गए थे। जब वो कैलाश मानसरोवर में थे तब दो बार एक सन्यासी ने उनके प्राणों की रक्षा की।
किताब में उन्होंने दादाजी को कैलाश बाबा लिखा है। जब 2009 में विमल डे घूमते घूमते अमरकंटक पहुंचे, वहां उन्होंने बर्फानी दादाजी को देखा और तुरंत ही पहचान लिया कि वो तो कैलाश बाबा है। बर्फानी दादाजी बहुत ही शांत, मीडिया से दूर, एकांत में रहना पसंद करते थे। वो लगातार घंटों एक ही मुद्रा में कुर्सी पर बिना पलक झपकाए बैठे रहते थे और लोग बस घंटों उनका चेहरा निहारा करते थे। बड़े कॉर्पोरेट में काम करने वाली शुभी बताती हैं कि दादाजी के चेहरे में वो तेज और आकर्षण था कि वहां बैठने वाला हर शख्स मानो वशीभूत हो जाता था। बस बिना खाए पिए सिर्फ गुरुदेव को निहारा करते थे। आज के लिए इतना ही। कल फिर एक नई खबर के साथ आपसे मुलाकात होगी। Varta24 news को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Varta24।